यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे हाथ में है RBL Bank का Credit Card. तो दोस्तों इस कार्ड के लिए जब मैंने अप्लाई किया था तो मैंने 18 अप्रैल को मैंने अप्लाई किया था और आज दोस्तों है 1 मई, तो आज के दिन ये कार्ड मेरे एड्रेस पर डिलीवर होकर के आ गया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इस कार्ड की पैकिंग जो है काफ़ी अच्छी पैकिंग करी हुई है, प्लास्टिक के रैपर में है और प्लास्टिक भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो चलिए दोस्तों मैं इसकी अनबॉक्सिंग करता हूं और अनबॉक्सिंग करने के साथ साथ इस कार्ड के क्या क्या फीचर्स हैं, कितनी लिमिट का मेरे को कार्ड मिला है और इसके क्या क्या बेनिफिट हैं, वो सारा कुछ मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए मैं सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग कर लेता हूं। तो अनबॉक्सिंग करने के लिए मैं यहाँ पे एक नाइफ लूंगा और नाइफ की सहायता से मैं इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ। ठीक है, तो पैकिंग अच्छी है क्योंकि कार्ड अभी कभी भी अगर आपको कार्ड डिलीवर होता है ना, तो अगर कहीं से भी रैपर फटा हुआ है तो आप कार्ड को एक्सेप्ट ना करें। ठीक है, ये लगभग सभी बैंक के लिए लागू होते हैं, चाहे आप किसी भी बैंक का आप कार्ड लें। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है please do not accept the package if the seal is broken या टेम्पर्ड। ठीक है, अगर आपका पैकेज फटा हुआ है, कहीं से मुड़ा हुआ है या किसी प्रकार कोई भी अगर इसमें डैमेज है तो आप इसको कभी भी रिसीव ना करें क्योंकि आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। ठीक है, तो मेरा ये पैकिंग काफ़ी अच्छा मिला था। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉलीथीन के ऊपर ही RBL Bank का लोगो प्रिंटेड था और बाकी सारी चीज़ें इसके ऊपर प्रिंटेड था। ठीक है, तो मैं इसको यहाँ साइड में रख देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ इसमें हमें क्या क्या मिलता है। तो ये है हमारा आरबीएल का Credit Card. ठीक है, तो इसके अंदर यह इन्वेलप है, तो इसे भी हमें यहाँ से अनबॉक्सिंग करना होगा। ठीक है ना, तो मैं इसकी भी अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। ठीक है, तो चलिए यहाँ से इसके रैपर को हम यहाँ से खोलते हैं। यहाँ पे भी एक तरह का स्टिकर लगा हुआ है, ठीक है ना, टेपिंग करी हुई है यहाँ से, तो मैं इसकी टेपिंग को भी ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, तो इसकी ओपनिंग करते हैं। ओके, तो यहाँ पे भी शायद कुछ लगा हुआ है, इसे भी हमें फाड़ना पड़ेगा। तो Credit Card काफ़ी सिक्योर होते हैं, तो इसलिए क्या होता है इसकी पैकिंग भी काफ़ी अच्छे से करी जाती है। ठीक है ना, और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना मैंने कुछ life time free credit card होते हैं, ऑलरेडी मेरे पास कई सारे कार्ड हैं, तो मैंने कई सारे life time free credit card के मैंने आपको लिंक दे रखे हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो उस पर क्लिक करके भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। सारे life time free credit card हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इन्वेलप अंदर से पूरा खाली है, तो मैं इसको साइड कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मुझे एक लेटर मिला है जिसे हम लोग बोलते हैं welcome letter. ठीक है, तो मैं यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी रीजंस की वजह से दोस्तों मैं आपको इसका कुछ चीज़ें तो मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। ठीक है, बट फिर भी मैं आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे कार्ड की जो लिमिट है वो मुझे तिरसठ हज़ार की लिमिट मिली है। ठीक है, मेरे कार्ड की लिमिट तिरसठ हज़ार है और कैश जो लिमिट है इसमें सत्रह हज़ार छः सौ चालीस रुपये मैं यहाँ से कैश विड्रॉल कर सकता हूँ, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो शिपमेंट स्टेटमेंट का जो डेट है वो हर महीने की बारह तारीख को मेरा स्टेटमेंट बनेगा और मुझे बीस दिन आफ्टर मुझे इसका पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारे कार्ड के लिमिट की बातें, ठीक है। और दोस्तों देखते हैं इसके अंदर क्या कुछ इसमें बेनिफिट आपको मिलते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा अपने कार्ड का लुक आपको दिखा देता हूँ किस तरीके का हमारा कार्ड का लुक है। तो वो मैं थोड़ा सिक्योरिटी रीजंस की वजह से आपको हाइड करके रखूंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे पास आरबीएल का शॉप राइट कार्ड है, ठीक है। इसका नाम है आरबीएल का शॉप राइट कार्ड, ठीक है। तो फ्रंट में हमारा कार्ड नंबर मिल जाता है और पीछे में हमें यहाँ पे सीवीवी वगैरह देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो और मैं आपको दिखाता हूँ इस कार्ड के क्या क्या बेनिफिट है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वेलकम गिफ्ट जो है यहाँ पे 2000 का reward point as a welcome gift, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी आप कार्ड अप्लाई करते हैं तो अब मेरे को यहाँ पे आप लोग देखिएगा 2000 का मुझे रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों get 10% discount on up to 100 on tick my movie ticket. अगर आप बुक माई शो से टिकट बुक करेंगे तो यहाँ पे आपको 10% का डिस्काउंट मिलने वाला है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे 20x का रिवॉर्ड पॉइंट्स है ग्रोसरी पर। अगर आप फ्यूल वगैरह फिल कराते हैं या फिर ग्रोसरी परचेज करते हैं तो भी यहाँ पे आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें एनुअल फी रिवर्सल की, तो यहाँ पे gross spend of one lakh in a year get your annual fee waived off. अगर आपका चार्जेबल कार्ड है तो दोस्तों आपको यहाँ पे कम से कम एक लाख रुपए स्पेंड करने होंगे, तब जा करके आपका एनुअल फी रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आरबीएल के कुछ यहाँ पे कस्टमर केयर के नंबर दे रखे हैं, ईमेल एड्रेस का नंबर दे रखा है और विजिट करने के लिए भी दिया हुआ है, ठीक है। और बैंक रिगार्ड्स के यहाँ पे विक्रम सिंह यादव के कुछ सिग्नेचर है, ठीक है। और यहाँ पे scan the QR code for benefit and users guide, ठीक है। तो यहाँ पे स्कैन करने के बाद आपको इसके कुछ बेनिफिट्स वगैरह भी देखने मिलेंगे, कैसे आपको इसके यूज करने हैं वो भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा कार्ड है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे पीछे में भी आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इनके जो हेल्पलाइन कस्टमर केयर के नंबर हैं वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। कैसे आप कार्ड की पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, एनईएफटी भी कर सकते हैं, RBL Bank के ऐप से भी पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई से भी कर सकते हैं और यूनिक चेकबुक वगैरह से भी पेमेंट आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ कार्ड के बेनिफिट हैं और इसके और भी बहुत सारे बेनिफिट है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्कैन करने के बाद आपको इसके और भी ऑफर्स पता चलेंगे, ठीक है। तो अगर आपको इसके और भी बेनिफिट जानने हैं कि इस कार्ड के क्या क्या बेनिफिट है, तो मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप इस कार्ड के और भी बेनिफिट देख सकते हैं, क्योंकि मैं उसका भी वीडियो आपको लेकर के आऊंगा, तो उस वीडियो का लिंक भी आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों दूसरी बात, यहाँ पे मेरे कार्ड के अंदर कहीं भी मेरे चार्जेबल के बारे में नहीं लिखा हुआ है कि मेरे कार्ड का चार्ज कितना है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो मेरा जो कार्ड है, मैं कस्टमर केयर से मैंने बात किया था तो उन्होंने कहा था कि मेरा जो कार्ड है वो life time free credit card है, मुझे इसके लिए किसी प्रकार का कोई भी चार्ज नहीं देना है, ठीक है।
तो ये था पूरा अनबॉक्सिंग, जो भी हमारा RBL Bank का शॉपराइट Credit Card है, इसकी मैंने अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखा दी है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर आप भी life time free credit card बनवाना चाहते हैं तो बहुत सारे Credit Card के लिंक्स मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उन पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। ये सारे life time free credit card है और इनके ऑफर्स काफी अच्छे अच्छे मिलते हैं। मैं पर्सनली इन कार्डों को यूज करता हूं, इसीलिए मैं आपको रिकमेंडेड कर रहा हूं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो यार चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी तरह का नॉलेजेबल कंटेंट देखने को मिलता रहता है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।